हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं हिस्ट्री का चैप्टर। हिस्ट्री का चैप्टर अत्यंत महत्वपूर्ण है हर एक क्लास के बच्चों के लिए, खास तौर पे जो यूपीएससी एग्जाम तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो का जो है फ़ायदा उठा सकते हैं और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट भी उनके लिए रहेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। बंगाल के नवाब। देखिए, बंगाल के नवाब जो थे काफ़ी महत्वपूर्ण होता है कि आखिर बंगाल में नवाबों का सिलसिला जो है कब से शुरू हुआ, तो इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं औरंगजेब के शासनकाल में दीवान के पद पर आसानी मुर्शिद कुली खान ने जो है केंद्रीय सत्ता की कमजोरी का फ़ायदा उठाकर खुद को स्वतंत्र जो है घोषित कर दिया था। देखिए, औरंगजेब हम जैसे पहले भी मुगल काल के जो है पतन के विषय में हमने चर्चा किया था, इसमें हमने जाना था कि औरंगजेब जो था उसके जो आगे वंशज आए बहुत ही कमज़ोर थे और इसका फ़ायदा जो है बहुत से लोगों के हुआ और बंगाल के नवाब को भी इसका फ़ायदा हुआ कि दीवान के पद पर आसिर जो है मुर्शिद कुली खान ने जो है खुद को जो है फ़ायदा उठाकर स्वतंत्र राजा घोषित कर दिया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आता है। हालांकि वह मुगल दरबार में नियमित रूप से शुल्क जरूर भेजा करता था, यानी शुल्क जो है नियमित रूप से भेजता जरूर था, लेकिन वो अपने आप को जो है स्वतंत्र घोषित कर लिया। आखिर इन दोनों बातों में एक बात तो साफ हो जाता है कि चाहे कहते मुगल का राज्य हो या नवाब का हो, बात तो उनको जो था शुल्क से मतलब थी, पैसों से मतलब था और उनको हर्जाना से मतलब था। अली वर्दी खान ने जो है मुर्शिद कुली खां के परिवार के सत्ताच्युत कर के जो है सत्रह सौ थर्टी नाइन में खुद को नवाब घोषित कर दिया। अब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट बात आता है कि अली वर्दी खान ने मुर्शिद कुली खां के परिवार को सत्ता उचित करके सत्रह सौ थर्टी नाइन में खुद को नवाब घोषित कर दिया। तो देखा जाए तो कहते हैं पहले वो था, उसके बाद इन जो है अपने आप को यहाँ पर राजा घोषित कर दिया। इन नवाबों ने शांति तथा स्थिरता कायम करने की और कृषि के प्रोत्साहन भी किया। हिंदू तथा मुसलमान दोनों को ही सामान्य अवसर प्रदान किए गए, किंतु नवाब अंग्रेजी व्यापारी कंपनी की उपस्थितियों को जो है दीर्घकालीन प्रभावों को जो है भांप न सके तथा सैन्य तैयारी में जो है ढिलाई बरत दी। और कहते हैं सन सतारह छपंजा से लेकर सतारह सतवंजा में अली वर्दी खां के उत्तराधिकारी सिराज उल दौला ने जो है व्यापारिक अधिकार हेतु अंग्रेज से युद्ध भी किया। कहते हैं इनमें जो है अंग्रेज के युद्ध जो थे कंटिन्यू चल भी रहे थे। और कहते हैं जून सतारह सौ सतवंजा में प्लासी के जो है मैदान में हुई उसकी पराजय ने बंगाल तथा पूरे भारत में अंग्रेजों का जो है मार्ग प्रशस्त कर दिया। यानी देखा जाए कि अगर यहाँ पर जो है इंडिया के जो राजा पराजित हो गए, जिसके वजह से भारत में जो है अंग्रेज़ों का पूरे रास्ता खुल गया और यहाँ से अंग्रेज़ जो थे अपने आप को अधिक पावरफुल महसूस करने लग गए। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए, कहते हैं सत्ता किसी का भी नहीं होता है। बंगाल के नवाब के रूप में देखा जाए तो औरंगजेब के जो है शासनकाल में दीवान पद पर काम करने वाले मुर्शिद कुली खान ने जो है अपने आप को राजा घोषित कर लिया। उसके बाद जो है अली वर्दी ने मुरीद के रिश्तेदारों को जो है हरा के सत्ताच्युत करके वो अपने आप को उनचालीस में खुद को जो नवाब घोषित कर दिया। और उसके बाद संघर्ष चलता ही रहा और उसके बाद अंग्रेज़ों ने जो है बंगाल पे अपना पुण्य अधिकार कर लिए। तो ये सारी बातें जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है बंगाल के लिए कि बंगाल जो था नवाबों के अंतर्गत किस प्रकार हुआ और इसका क्या महत्व थी।